नमस्कार, welcome to career mantra 9.1। मैं ankit yadav आपके अपने youtube channel में आपका स्वागत करता हूं। आज की क्लास में हम UPSSSC PET 2022 के लिए 100 प्रैक्टिस सेट, जी हाँ 100 प्रैक्टिस सेट लेकर के आए हैं। आज की क्लास में हम भारतीय इतिहास के प्रैक्टिस सेट करेंगे। मैंने अभी तक 40 प्रैक्टिस सेट कंप्लीट करा चुके हैं, अगर आपने वो ना देखे हो तो देख लीजिए। हर क्लास में हम 10-10 प्रैक्टिस सेट कंप्लीट करा रहे हैं, तो इस तरह से 10 क्लासेस आएंगे और आपके 100 प्रैक्टिस सेट कंप्लीट हो जाएंगे। तो आज की क्लास में हम प्रैक्टिस सेट नंबर 41 से लेकर के 50 तक कंप्लीट करेंगे। अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, क्योंकि आने वाले समय में आपको बहुत सारे अच्छी अच्छी चीज़ें और आपके क्या नाम स्टडी मटेरियल प्रोवाइड कराया जाएगा हर एग्जाम से रिलेटेड। ठीक है, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, आपका समय ज़्यादा बर्बाद नहीं करेंगे। चलिए देखते हैं आज की क्लास का practice set number 41। Question number forty, practice set number 41 का क्वेश्चन नंबर 1 देखते हैं हम लोग। एक सेकंड रुकिए जरा। हाँ, हमने कलर ले लिया। पहला क्वेश्चन है, खजुराहो का कंदारिया महादेव का मंदिर किसने बनवाया था? ऑप्शन है चेदी ने, चंदेल ने, परमार ने या फिर राष्ट्रकूट ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा चंदेलों ने। महादेव का जो मंदिर था वो चंदेलों ने बनवाया था। प्रसिद्ध कबीर सॉरी प्रसिद्ध कवि अमीर खुसरो निम्नलिखित में से किस बादशाह के दरबार में संबंधित थे? कुतुबुद्दीन ऐबक, मोहम्मद शाह रंगीला, गयासुद्दीन बलबन, बन, बलबन और नवाब आसफुद्दौला। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा गयासुद्दीन बलबन। अकबर के शासनकाल में पुनर्गठित केंद्रीय प्रशासन तंत्र के अंतर्गत सैनिक विभाग का मुख्य कौन था, प्रमुख कौन था? मीर समन, दीवान, बख्शी या फिर मीर कासिम। तो इस क्वेश्चन मीर बख्शी, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है मीर बख्शी। अनवार ए सुहाइली नामक ग्रंथ निम्नलिखित में से किसका ग्रंथ है? लीलावती का, सूरसागर का, पंचतंत्र का, फिर रामायण का। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है पंचतंत्र का। अनवार ए सुहाइली जो है पंचतंत्र का ग्रंथ है। शिवाजी के शासनकाल में सचिव का पद किससे संबंधित था? राजकीय पत्र व्यवहार का कार्य देखना, मुख्य न्यायाधीश, विदेश मंत्री या फिर राजस्व मंत्री। तो सचिव जो था वो पत्र व्यवहार का कार्य देखता था। नेक्स्ट सेट की तरफ चलते हैं, प्रैक्टिस सेट नंबर 42। सभी ऑप्शन क्लियर विजिबल होंगे। पुर्तगालियों को ने भारत में निम्नलिखित में से किस स्थान पर प्रारंभ दुर्ग का निर्माण किया था? गोवा में, कोचीन में, मंगलौर में या फिर कोलकाता में। तो कोचीन में जो है पुर्तगालियों ने दुर्ग का निर्माण किया था। ईस्ट इंडिया कंपनी का राजपूत राज्यों से में सहायक संधि करने का मुख्य उद्देश्य क्या था? अंग्रेजों की प्रभुता स्थापित करना, मराठा पिंडारियों से इन राज्यों की रक्षा करना, शत्रुओं के विरुद्ध सैनिक सहायता प्रदान करना, खिराज के रूप में धन प्राप्त करना। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका क्या? प्रभुता स्थापित करना। ए ऑप्शन इज राइट। प्रभुता बनाना चाहते थे इसलिए जो है वो सहायक संधि कर रहे थे। अजीमुल्ला खां किसके सलाहकार थे? रानी लक्ष्मीबाई के, अजीम उल्लाह के, नाना साहब के या फिर खान बहादुर खान के? तो ये जो है अजीम उल्लाह खान नाना साहब के सलाहकार थे। रामकृष्ण मिशन की स्थापना अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में किसने की थी? ऑप्शन है गोपाल कृष्ण गोखले, रामकृष्ण परमहंस, बी जे तिलक मतलब कि बाल गंगाधर तिलक, स्वामी विवेकानंद। तो रामकृष्ण मिशन की स्थापना अठारह सौ सत्तानवे में स्वामी विवेकानंद जी ने की थी। भारत में नारी आंदोलन किसकी प्रेरणा से प्रारंभ हुआ था? ऑप्शन है ज्योतिबा फुले, सरोजनी नायडू, एनी बेसेंट या फिर भीकाजी कामा रुस्तम। तो जो है आपके भारत में नारी आंदोलन के जो उद्गाता थे या प्रेरणा प्रारंभ हुई थी वो हुई थी ज्योतिबा फुले के द्वारा। ये option is right. Next set देख लेते हैं फटाफट से हम लोग। सेट नंबर 43 पर आ गए हैं, पर लास्ट क्वेश्चन के ऑप्शन कट रहे हैं, अब क्लियर होगा आपको, ठीक है, अब सही है। भारत में चांदी, ठीक है, चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से प्राप्त होते हैं? ऑप्शन है मेसोपोटामिया की सभ्यता से, हड़प्पा संस्कृति से, वैदिक संहिताओं से में, या फिर पश्चिमी भारत की ताम्रपाषाण संस्कृति से। तो B option is right. Harappa संस्कृति से जो है हमारे चांदी की उपलब्धता के साक्ष्य मिलते हैं। भारतीय प्रतीक पर उत्कीर्ण सत्यमेव जयते किससे लिया गया है? मत्स्य पुराण से, भगवत गीता से, मुंडकोपनिषद से या फिर ऋग्वेद से। तो मुंडकोपनिषद से जो है सत्यमेव जयते लिया गया है। सुल्तानी युग में बौद्धों की कौन सी शाखा सबसे प्रभावशाली थी? थेरवाद, तंत्रयान, हीनयान या फिर वज्रयान। तो वज्रयान जो है सबसे ज्यादा प्रभावित थी। नासिक में कुंभ मेला निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर लगता है? ठीक है, कुंभ का मेला जो है नासिक में किस नदी के तट पर लगता है? ऑप्शन है गोदावरी, नर्मदा, कावेरी या फिर ताप्ती। तो जो आपका मेला है वो गोदावरी नदी के किनारे लगता है। Jain Dharam में प्रथम विभाजन के समय श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? ऑप्शन है देवार्धि क्षमाश्रमण, स्थूलभद्र, कालकाचार्य या फिर भद्रबाहु। तो उस समय जो है स्थूलभद्र उसके संस्थापक थे। नेक्स्ट सेट की तरफ चल रहे हैं, सेट नंबर 44। कम समय में आपकी ज़्यादा प्रैक्टिस कराई जा रही है हमारे चैनल पर, और लोग क्या है कि क्लास बहुत लंबी हो जाती है और उसमें क्वेश्चन वही 10-20 हो पाते हैं। ठीक है, हमारी हर क्लास में जो है और मात्र 20 मिनट से कम की ही क्लास रहेगी, 15 से 20 मिनट की क्लास रहेगी और 15 से 20 मिनट की क्लास में हम आपको 50 क्वेश्चन कंप्लीट करा रहे हैं, 50 क्वेश्चन की प्रैक्टिस सर करा रहे हैं। तो आप थोड़ा सा समझिए कि आपको कहाँ पर बेनिफिट हो रहा है। ठीक है, चलिए सेट नंबर 44 पर हम आ गए हैं। अशोक के निम्नलिखित अभिलेखों में से किस में दक्षिण भारतीय राज्यों का उल्लेख हुआ है? ऑप्शन है द्वितीय मुख्य शिलालेख, सातवां मुख्य शिलालेख, आठवां मुख्य शिलालेख या फिर प्रथम स्तंभ अभिलेख। तो अशोक के अभिलेखों में दक्षिण किसमें दक्षिण भारतीय राज्यों का उल्लेख, दक्षिण भारत के राज्यों का उल्लेख जो हुआ है वो आपके द्वितीय मुख्य शिलालेख में हुआ है, सेकंड वाले में। ठीक है, ये ऑप्शन इज राइट.
निम्नलिखित में से कौन मौर्य युगीन अधिकारी तोल माप का प्रभारी था? सूनाध्यक्ष, पोतावध्यक्ष, समाहर्ता या फिर अनंतपाल। तो जो है, जो नाप तोल वगैरह के लिए था वो तोल माप के लिए वो पोतावधक्षक था, ठीक है, पोतावधक्षक। निम्नलिखित में से कौन सी अवधि गुप्त वंश के शासन से अवधि है? ठीक है, गुप्त वंश किस समय पर चला था? 300 से 350, 310 से 390, 319 से 500, फिर 375 से 415। तो जो गुप्त साम्राज्य था वो 319 से लेकर के 500 ईस्वी तक चला था। खजुराहो के मातंगेश्वर मंदिर किस देवता को समर्पित है? विष्णु को, ब्रह्मा को, दुर्गा को या फिर शिव को? तो खजुराहो का मातंगेश्वर मंदिर जो है आपका फोर्थ ऑप्शन के विष्णु, ब्रह्मा, दुर्गा या फिर शिव। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा शिव। शिव को समर्पित है ये, ठीक है। प्राचीन हड़प्पा सभ्यता में प्राप्त यवन प्रिय शब्द किसका घोतक है? हाथी दांत का, काली मिर्च का, एक प्रकार के उत्कर्ष मलमल का या फिर एक विशेष औषधि का। तो काली मिर्च का उद्घोतक है, ठीक है। यवन प्रिय किसका उद्घोतक है? काली मिर्च का, ठीक है। प्रैक्टिस सेट नंबर 44 के बाद हम 45 पर आ गए हैं, ऑप्शन थोड़े से कट रहे हैं, अब आपको क्लियर विजिबल होंगे, ठीक है। एक सेकंड, हाँ अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। रानी पद्मिनी का नाम अलाउद्दीन की चित्तौड़ विजय से जोड़ा जाता है, उनके पति का क्या नाम था? ऑप्शन है राणा मान सिंह, राणा रतन सिंह, राणा सांगा या फिर रणजीत सिंह। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है B option is right, Rana Ratan Singh. इनमें से किसने बाबर को सरेपुल के युद्ध में पराजित किया था? जानी बेग ने, अब्दुल्लाह खां उज़्बेक ने, शेवा, शेवानी खां ने या उबैदुल्लाह खां ने? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा शेवानी खां ने जो है उनको इस युद्ध में पराजित किया था बाबर को, सरेपुल के युद्ध में। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं पूछा गया है? ऑप्शन पढ़ लेते हैं। अकबर की मृत्यु 1605 में, बिल्कुल सही बात है। तराइन का दूसरा युद्ध ग्यारह सौ बानवे, बिल्कुल सही बात है। पानीपत का तृतीय युद्ध 1761 में, बिल्कुल सही बात है। औरंगजेब की मृत्यु, यही बात जो है हमारी गलत हो जाएगी। शिवाजी ने अष्टप्रधान में शामिल आमात्य का कार्य क्या था? वित्त विभाग की देखभाल करना, देखरेख करना, न्याय करना, विदेशी मामले सुलझाना या फिर सेना की भर्ती करना, ठीक है। तो जो आमात्य था वो वित्त विभाग की देखरेख करता था। लास्ट क्वेश्चन है सेट का, सिराजुद्दौला लॉर्ड क्लाइव द्वारा किस युद्ध में पराजित हुआ था? ठीक है, तो मैसूर युद्ध में, मुंगेर युद्ध में, बक्सर के युद्ध में या फिर प्लासी के युद्ध में। तो सिराजुद्दौला जो था वो प्लासी के युद्ध में पराजित हुआ था लॉर्ड क्लाइव के द्वारा। सेट नंबर 45 के बाद 46 पर आ गए हम लोग।
अंग्रेजी भारतीय सेना में चर्बी वाले कारतूस के चलने वाली एनफील्ड राइफल कब शामिल की गई थी? ऑप्शन है जनवरी ग्यारह सौ छप्पन में, दिसंबर ग्यारह सौ छप्पन में, जनवरी अठारह सौ सत्तावन में या फिर जुलाई अठारह सौ सत्तावन में। तो छप्पन में शामिल की गई थी, दिसंबर अठारह सौ छप्पन में ये राइफल शामिल की गई थी। निम्नलिखित पुरुषों महापुरुषों में से कौन भारतीय जागृति का पिता कहा जाता है? महात्मा गांधी को, ईश्वर चंद्र विद्यासागर को, राजा राममोहन राय को, फिर या फिर दयानंद सरस्वती को। तो जागृति का जनक जो कहा जाता है राजा राममोहन राय को कहा जाता है। अंग्रेजों के शासनकाल में भारत के आर्थिक दोहन के सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया था? दादा भाई नेहरू जी, जवाहरलाल नेहरू, बाल गंगाधर तिलक, फिरोज शाह मेहता। तो दादा भाई नेहरू जी ने जो है ये सिद्धांत प्रतिपादित किया था। वह कौन सा राज्य केंद्र शासित प्रदेश है जिसमें हड़प्पा सभ्यता का स्थल धोलावीरा स्थित है? ऑप्शन है जम्मू कश्मीर में, उत्तर प्रदेश में, महाराष्ट्र में या फिर गुजरात में। तो गुजरात में जो है आपका धोलावीरा अवस्थित है। अथर्ववेद का संबंध किस विषय से है? तंत्र मंत्र एवं वशीकरण से, दर्शन से, विधि से या फिर सामाजिक व्यवस्था से। तो अथर्ववेद में तंत्र मंत्र जादू टोने की बातें की गई हैं, तो A option is right. Set number 47 की तरफ चल रहे हैं। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और कमेंट जरूर लिखिए। सेट नंबर 47 है, गौतम बुद्ध के माता का क्या नाम था? ठीक है, गौतम बुद्ध की माता का नाम पूछा। ऑप्शन है माया देवी, त्रिशला देवी, सुभद्रा देवी या चंपा देवी। तो माया था, माया देवी इनकी माता का नाम था। अनेकांतवाद निम्नलिखित में से किसका क्रोड़ सिद्धांत है? ठीक है, उसका मेन सिद्धांत है। ऑप्शन पढ़ लेते हैं इसका, बौद्ध धर्म का, Jain Dharam का, शाश्वत धर्म का या फिर शैव धर्म का। तो B option is right. Jain Dharam का जो ये सिद्धांत है क्या? अनेकांतवाद। भारत के प्राचीन प्राप्त सिक्के किस धातु के होते थे? प्राचीन जो सिक्के मिलते थे वो किस धातु के होते थे? सोने के, तांबे के, चांदी के या फिर शीशे के। तो प्राचीन जो सिक्के मिलते हैं वो चांदी के सिक्के होते थे। निम्नलिखित मौर्य शासक बौद्ध धर्म के अनुयायी थी। तो ऑप्शन दे रखे हैं कौन कौन अनुयायी थे ये बताना हमें। ऑप्शन है अशोक, बिल्कुल सही बात है, दशरथ ये भी थे, बिंदुसार ये मौर्य बौद्ध धर्म के अनुयायी नहीं थे, ठीक है, और चंद्रगुप्त ये भी नहीं थे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फर्स्ट और सेकंड। तो फर्स्ट और सेकंड के अनुसार डी ऑप्शन इज राइट. योद्धे सिक्कों पर किस देवता का अंकन मिलता है? कार्तिकेय का, मित्र का, वासुदेव का या फिर इंद्र और वरुण का। तो कार्तिकेय का जो है उल्लेख मिलता है, अंकन मिलता है योद्धे सिक्कों पर। नेक्स्ट सेट की तरफ चलते हैं, सेट नंबर 48 पर चलते हैं।
राजवंश जो कन्नौज पर आधिपत्य स्थापित करने में त्रिकोणीय संघर्ष में उलझे हुए थे, वे थे कौन कौन से थे? ऑप्शन देख लेते हैं, चोल, पाल, गुज्जर या फिर राष्ट्रकूट। ठीक है, तो इसमें से जो आपके तीन थे लास्ट वाले, पाल, गुज्जर और राष्ट्रकूट। ठीक है, तो टू थ्री फोर, तो टू थ्री फोर किस ऑप्शन है? बी ऑप्शन में ये है, तो B option is right. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? नहीं पूछा जा रहा है। ठीक है, बोध गया बिहार बिल्कुल सही है, खजुराहो बुंदेलखंड में है आपका, नासिक मध्य प्रदेश में बिल्कुल गलत बात है, नासिक आपका कितना है? महाराष्ट्र में। ठीक है, तो ये गलत हो गया आपका। और आपका तिरुपति रॉयल सीमा पर बिल्कुल सही बात है, तो C option is right. Next question की तरफ चलते हैं, निम्नलिखित में से किस मध्यकालीन शासक ने सार्वजनिक वितरण प्रणाली आरंभ की थी? ऑप्शन है बलबन ने, सिकंदर लोदी ने, मोहम्मद बिन तुगलक ने या फिर अलाउद्दीन खिलजी ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? अलाउद्दीन खिलजी ने। डी ऑप्शन इज राइट, सार्वजनिक वितरण प्रणाली। बारह मासा की रचना किसने की थी? अमीर खुसरो ने, रस खान ने, मलिक मोहम्मद जायसी ने या फिर इशामी ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बारह मासा की जो रचना की थी मलिक मोहम्मद जायसी ने की थी। शिवाजी ने सलहार के युद्ध में किसको हराया था? ऑप्शन है मुगलों को, अफगानों को, राष्ट्रकूटों को या फिर अंग्रेजों को। तो मुगलों को हराया था शिवाजी ने सलहार के युद्ध में। सेट नंबर 49 देखते हैं। अंग्रेजी शासनकाल में भारत का वह क्षेत्र कौन सा था जो अफीम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था? बिहार, बंगाल, त्रिपुरा, झारखंड। तो बिहार जो है अफीम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था। ब्रिटिश जनरल जिसने हैदर अली को पोर्टो लो पोर्टो नोवा के युद्ध में हराया था, सर थॉमस मुनरो ने, सर आयर कूट ने, कैप्टन पोमहेम ने या फिर जनरल गोडयार्ड ने। तो आयर कूट ने हैदर अली को हराया था, सर आयर कूट ने पोर्टो नोवो के युद्ध में। महाराष्ट्र में विधवा पुनर्विवाह हेतु अधि अभियान का नेतृत्व किसने किया था? ऑप्शन है बी एस मालाबारी ने, दादा भाई नेहरूजी ने, विष्णु परशुराम पंडित ने या फिर गोपाल हरिदेश मुख ने। तो विष्णु परशुराम पंडित ने जो है यह अभियान चलाया था। स्थायी बंदोबस्त प्रणाली के अंतर्गत समूचे ब्रिटिश भारत क्षेत्रफल पर लगभग कितने प्रतिशत हिस्से पर यह शामिल की थी? स्थायी बंदोबस्त कितने परसेंट पर थी? तो ये जो है 19 परसेंट पर स्थापित थी। ठीक, कितने परसेंट पर थी? 19 परसेंट पर फैली हुई थी स्थायी बंदोबस्त। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस सेट का लास्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी के लोग किसमें विश्वास रखते थे? कर्मकांड में, मातृशक्ति में, यज्ञ प्रणाली में या फिर आत्मा एवं ब्रह्म में। तो सिंधु घाटी के लोग जो है मातृशक्ति मतलब मात, मातृशक्ति को मानते थे, तो मातृशक्ति में ये विश्वास रखते थे।
लास्ट सेट आ रहा है आज की क्लास का पचासवां सेट है, ठीक है। तो समझ सकते हैं कि हमने पचास सेट कितनी जल्दी फिनिश कर लिए हैं। ढाई सौ क्वेश्चन की सीरीज ये कंप्लीट हो चुकी है और ढाई सौ क्वेश्चन और आने वाले हैं। तो आपने अभी तक भी देख रहे हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपको चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना चाहिए, ठीक है। कमेंट करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। लास्ट प्रैक्टिस प्रैक्टिस सेट है आज की क्लास का, प्रैक्टिस सेट नंबर फिफ्टी, ठीक है। चलिए देखते हैं, निम्नलिखित अभिलेखों में से कौन सा ईरान से भारत आर्यों आने की सूचना देता है, ठीक है। जो आपके आ, क्या नाम है आर्य आए हैं वो ईरान से आए हैं, ये बात कौन बताता है, ठीक है। ऑप्शन है जूनागढ़, बोगज काई, मान सेहरा या फिर सहबाज गढ़ी। तो बोजग काई जो है ये सूचना देता है। तृतीय बौद्ध सभा का आयोजन किस स्थान पर हुआ था? ऑप्शन है पावा में, बोध गया में, पाटलिपुत्र में या फिर सारनाथ में। तो तृतीय बौद्ध संगति का जो आयोजन हुआ था वो पाटलिपुत्र में हुआ था। Third option is right, C option is right. Uttar Pradesh में बौद्ध और जैनियों दोनों के लिए प्रसिद्ध तीर्थ स्थली निम्नलिखित में से किस जनपद में है? कुशीनगर में, वाराणसी में, देवीपाटन में या फिर कौशाम्बी में। तो कौशाम्बी में जो है बौद्ध धर्म और Jain Dharam दोनों के लिए तीर्थ स्थली है। महाभारत के अनुसार उत्तरी पांचाल की राजधानी कहाँ थी? ठीक है, उत्तरी पांचाल की राजधानी कैपिटल पूछा जा रहा है। ऑप्शन है हस्तिनापुर में, अहिछन में, मथुरा में या फिर प्रयागराज में। तो अहिछन में ये जो है आपकी पांचाल की राजधानी थी। निम्नलिखित वक्तव्यों में से वक्तव्य अशोक के प्रशस्त स्तंभों के बारे में गलत गलत कह रहा है, ठीक है। तीन सही है और एक गलत है। स्तंभों का सेफ्ट शुंडाकार था, बिल्कुल सही बात है। ये अखंड थे, बिल्कुल सही बात है, एक ही खंड में थे ये। ये स्थापत्य संरचना में भाग के भाग थे। पढ़ते हैं अगला एक और, इन पर बढ़िया पॉलिश थी, ठीक है, ये बात भी सही है। तो ये ऑप्शन आपका गलत हो गया, तो सी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। आज तक के लिए thanks for watching video, take care, bye bye, धन्यवाद।